Hi guys, welcome to back to The Pharma Daily. आज हम बात करने वाले हैं lotions के बारे में। तो ये जो हमारा यूट्यूब वीडियो है, this is about GPAT preparation. Pharmaceutics हमारा सब्जेक्ट चल रहा है और हम Dosage Forms की पढ़ाई कर रहे हैं, जिसमें कि हम Liquid Dosage Forms के चैप्टर पे हैं अभी, और उसी का एक सब पार्ट है lotions. तो आइए lotions के बारे में डिस्कस करते हैं। हम हमारी डेली लाइफ में बॉडी lotions का इस्तेमाल करते हैं। तो lotions जो हैं basically pharmaceutical liquid dosage forms होते हैं, ठीक है। ये एक्सटर्नल एप्लीकेशन के लिए यूज़ किए जाते हैं जनरली हमारी स्किन के लिए, हेयर के लिए। और ये जो प्रिपरेशंस हैं ये जनरली एक therapeutic इफेक्ट तो प्रोवाइड करते ही हैं और साथ ही साथ ये प्रोटेक्टिव एजेंट्स की तरह और इमोलिएंट्स की तरह काम करते हैं। अगर हम प्रोटेक्टिव एजेंट्स और इमोलिएंट्स की बात करें तो इमोलिएंट्स जो होते हैं वो क्या होते हैं बेसिकली, ये होते हैं मॉइस्चराइजिंग या सूदिंग और मॉडिफाइंग, मॉलिफाइंग एजेंट्स, जो हमारी स्किन के टेक्सचर को एकदम स्मूथ या मॉइस्चराइज्ड बनाते हैं, ठीक है। तो बेसिकली lotions जो होते हैं ये टॉपिकल मेडिकेशंस के अंदर आते हैं, इन्हें हम टॉपिकल मेडिकेशन बुलाते हैं due to their ease of application, rapid absorption and non greasy feel. ये कंटेन करते हैं एक mixture of water and oil phases, ठीक है। और इमल्सिफाइंग एजेंट्स को यूज करके हम एक स्टेबल प्रिपरेशन बनाते हैं लोशन का, जिसे फिर हम स्टोर करके मार्केट करते हैं, ठीक है। तो अगर formulation की बात करें लोशन की, तो इसमें तीन ingredients होते हैं मेनली। एक तो होता है ऑयल फेज। अब ये जो ऑयल फेज होता है ये ऑयल्स का, फैटी अल्कोहल्स का, वैक्सेस का बना हो सकता है। और ये यही ऑयल फेज जो है ये क्या प्रोवाइड करता है lotions की, इमोलिएंट प्रॉपर्टी या फिर मॉइस्चराइजिंग प्रॉपर्टी प्रोवाइड करता है ये lotions के अंदर। दूसरा होता है हमारा वाटर फेज। जो वाटर फेज होता है वो वाटर सॉल्यूबल ingredients के से बना होता है, जिसके अंदर हम, हम जनरली हमारी ड्रग डिसॉल्व करते हैं, ठीक है। ये एज अ ह्यूमेक्टेंट काम करता है और एज एन एक्टिव इंग्रेडिएंट का जो बेस है, सॉल्यूबलाइजेशन बेस है, उसकी तरह भी काम करता है, एज एन सॉल्वेंट काम करता है, ठीक है। और तीसरी चीज़ होती है हमारी इमल्सिफाइंग एजेंट्स। तो इमल्सिफाइंग एजेंट्स जो हैं इस ऑयल और वाटर के मिक्सचर को स्टेबलाइज करने के काम आते हैं। जैसे कि बहुत सारे इमल्सिफाइंग एजेंट्स यूज़ किए जा सकते हैं, इमल्सिफाइंग वैक्सेस होती हैं, नॉन आयनिक सर्फेक्टेंट्स, सर्फेक्टेंट्स, इसके अलावा नेचुरल इमल्सिफायर्स भी जैसे कि लेसिथिन वगैरह भी यूज़ किए जाते हैं लोशन के प्रेपरेशन में, ठीक है। अब इमोश-, इमल्शन टाइप जो है लोशन का, वो दो टाइप का हो सकता है। या तो lotions oil in water emulsion form में बनाए जा सकते हैं या फिर lotions water in oil emulsion के फॉर्म में भी बनाए जा सकते हैं। ज-, आ, आने वाले वीडियोस के अंदर हम इमल्शंस और सस्पेंशंस के भी सेपरेट वीडियोस बनाने वाले हैं। तो इमल्शंस का जो टॉपिक है वो हम सेपरेटली बहुत डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं हमारे आने वाले वीडियोस में। तो आज इस वीडियो में हम सिर्फ lotions की बात करेंगे, ओके। तो अगर हम कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करें, लोशन की कैरेक्टरिस्टिक्स की, तो lotions जो होते हैं वो काफ़ी विस्कस प्रिपरेशंस होती हैं, ठीक है। इनकी जो विस्कोसिटी है वो कम होती है, बहुत ज़्यादा गाढ़े नहीं होते, क्योंकि lotions आपने देखा होगा कि इजीली ऐसी लॉन्ग बॉटल्स में आते हैं जो uh, जिनको आप स्क्वीज़ करो तो उनकी नोज़ल के अंदर से लोशन निकलता है, या फिर कैप बॉटल्स में भी लोशन आता है, तो उनकी जो फ्लोएबिलिटी है वो काफ़ी इजीली पोर कर सको आप बॉटल के बाहर, इसलिए उनकी जो विस्कोसिटी होती है वो बहुत ज़्यादा गाढ़ी नहीं होती, बहुत ज़्यादा हाई नहीं होती, काफ़ी लो विस्कोसिटी फॉर्मुलेशंस होते हैं, ठीक है। In order to make them easy to spread and apply on the skin, ताकि वो इजीली स्किन के ऊपर स्प्रेड किए जा सकें और आसानी से आप पूरी बॉडी पर उसे अप्लाई कर सकें, इसलिए इनकी विस्कोसिटी कम रखी जाती है, इनको लो विस्कोसिटी फॉर्मुलेशन की तरह डेवलप किया जाता है। देन इनकी जो एब्जॉर्प्शन प्रॉपर्टीज़ हैं, lotions को ऐसा बनाया जाता है कि इनकी जो एब्जॉर्प्शन रेट है वो काफ़ी रैपिड होनी चाहिए। क्यों होनी चाहिए? ताकि जैसे ही हम लोशन अप्लाई करें तो ड्रग डिलीवरी सिस्टम जो है वो जल्दी एक्टिवेट हो और जो एक्टिव इंग्रेडिएंट है वो स्किन की लेयर्स के थ्रू पेनिट्रेट होकर जल्दी से जल्दी अपना therapeutic एक्शन दिखा सके, ठीक है। नेक्स्ट चीज़ आती है नॉन ग्रीसी फील। हम चाहते हैं कि हमारे lotions जो हैं हम उन्हें अप्लाई करें, उसके बाद उनमें ग्रीसी फील नहीं आए हमें, ठीक है। जो टेक्सचर है वो स्किन का टेक्सचर एकदम ग्रीसी सा फील नहीं होना चाहिए, ठीक है। सो द बैलेंस्ड oil water ratio ensures non greasy and a pleasant sensory experience after application. Pleasant sensory application मतलब एक छोटी सी स्किन के ऊपर फिल्म बनी रहे कि हमने हाँ एक लोशन अप्लाई किया है, एक प्रोटेक्टेंट अप्लाई किया हमारी बॉडी के ऊपर, लेकिन एक ग्रीसी सा, तेल भरा या चिपचिपा सा फीलिंग नहीं आना चाहिए, नॉन ग्रीसी फीलिंग आनी चाहिए। जो प्लेजेंट अनप्लेजेंट सेंसरी फीलिंग होती है, चिपचिपी स्किन जब हो जाती है ग्रीसीनेस की वजह से, वो नहीं होनी चाहिए, ठीक है। Then next thing is cosmetic appeal. तो lotions जो होते हैं ये जनरली कॉस्मेटिक एजेंट्स के तरह भी यूज़ किए जाते हैं, पूरी ओवरऑल बॉडी के ऊपर अप्लाई करने वाले बॉडी lotions भी आते हैं मार्केट में, ठीक है। तो ये जो होते हैं जनरली इनके अंदर हम फ्रेग्रेंसेस, कलर्स और कॉस्मेटिक एडिटिव्स डालते हैं ताकि ये कॉस्मेटिकली बहुत ज़्यादा अपीलिंग लगे, ठीक है। देन हाइड्रेशन और इमोलियंस की बात करें तो एक बहुत ज़्यादा कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टी है lotions की, वो है हाइड्रेशन। ये हमारी बॉडी को हाइड्रेशन प्रोवाइड करते हैं। हाइड्रेशन का मतलब होता है कि हमारी बॉडी की जो स्किन में जो नमी होती है उसे मेंटेन करते हैं, स्किन की जो टेक्सचर है उसे फटने नहीं देते, उसे स्किन, स्किन को ड्राई नहीं होने देते, ठीक है। एंड इमोलियंस जो है इसका मतलब होता है मॉइस्चराइजिंग प्रॉपर्टी देना। इमोलियंस का मतलब आ, होता है कि lotions जो हैं हमारी स्किन को, हमारे स्किन के टेक्सचर को, या फिर अगर हम हेयर में भी लोशन लगा रहे हैं, हम कोई भी टाइप के different types of pharmaceutical lotions कहीं भी बॉडी में एक्सटर्नली अप्लाई कर रहे हैं, तो वो उस पार्ट को मॉइस्चराइजेशन प्रोवाइड करता है, ठीक है। आगे चलते हैं, lotions प्रिपेयर, प्रिपरेशन की कुछ ये टेक्निक्स हैं, इनके बारे में बात करते हैं। lotions जनरली वेइंग और मिक्सिंग के मेथड से बनाए जाते हैं। ऑयल और वाटर uh, को मिक्स किया जाता है और एक्टिव इंग्रेडिएंट को वे करके उसमें ऐड कर दिया जाता है, ठीक है। And they are separately heated, oil और वाटर को सेपरेटली हीट करके हम दोनों को एक साथ मिक्स करके uh, फास्ट ट्राइचुरेशन बोल सकते हैं या फास्ट मिक्सिंग के थ्रू हम उसे मिक्स करते हैं और फिर एक इमल्सिफाइंग एजेंट डालते हैं, जिस प्रोसेस को क्या बुलाया जाता है, emulsification. The heated phases are mixed together while continuously stirring. तो हम स्टिर करते हुए, कंटिन्यूस स्टीयरिंग करते हुए एक इमल्सिफाइंग एजेंट जो है ये दोनों फेजेस में हॉट हॉट हीटेड स्टेट में ही एक इमल्सिफाइंग एजेंट हम ऐड कर देते हैं ताकि ये इमल्सिफ इमल्शन को हम स्टेबलाइज कर सकें। फिर उसके बाद कूलिंग एक प्रोसेस होता है जिसके अंदर इस मिक्सचर को, this mixture, this mixture is allowed to cool down, ठीक है, with continuous stirring to prevent phase separation. तो जब हम uh, दोनों uh, दोनों ऑयल और वाटर फेस को हीट कर चुके हैं, उन दोनों को एक साथ मिक्स कर चुके हैं और स्टीयरिंग करते करते हमने हमारा इमल्सिफाइंग एजेंट भी ऐड कर दिया, उसके बाद हम अलाउ करते हैं कि वो जो हॉट मिक्सचर है और जो इमल्सिफाइंग एजेंट का जो टोटल कंप्लीट मिक्सचर है जो एक्चुअली हमारा लोशन फॉर्मुलेट करने वाला है, उस मिक्सचर को, उस लिक्विड मिक्सचर को अब हम कूल डाउन करने देते हैं, लेकिन स्टीयरिंग को हम चालू रखते हैं। स्टीयरिंग का मतलब होता है कि एक स्टीयरिंग रॉड से हम हमारा जो लिक्विड फॉर्मुलेशन है उसको स्टर कर रहे हैं। तो अगर हम स्टर कर रहे हैं तो हम फेस सेपरेशन नहीं होने देना चाहते हैं, इसलिए कूल करते टाइम भी हम स्टीयरिंग को चालू रखते हैं, ठीक है। देन फोर्थ प्रोसेस आता है इनकॉर्पोरेशन ऑफ एडिटिव्स। अब कोई भी टाइप के एडिटिव्स हमें डालना है, स्पेशली जो एक्टिव pharmaceutical इंग्रेडिएंट्स हमें डालना है, प्रेजर्वेटिव्स, फ्रेग्रेंसेस, कलर्स, कोई भी चीज़ अगर हमें डालनी है तो हम कूलिंग फेज के टाइम जब हम स्टिर करते जा रहे हैं और जैसे जैसे जो हमारा इमल्शन है, लोशन का इमल्शन जो भी फॉर्म हुआ है वो कूल हो रहा है, उसी टाइम पर हम ये सारी चीज़ें भी वे करके ऐड कर देते हैं। और लास्ट में हम पैकेजिंग करते हैं जिसमें लोशन जब कंप्लीटली कूल डाउन हो जाता है, उसकी कंसिस्टेंसी एकदम नॉर्मल हो जाती है, तब उसके बाद हम हमारे पॉट से या हमारा जो सिलेंडर होता है, मिक्सिंग सिलेंडर होता है, उससे निकाल कर बॉटल्स के अंदर lotions को फिल कर देते हैं, ठीक है। अप्रोप्रिएट कंटेनर्स जो भी होते हैं सेप्टिक कंडीशंस के अंदर इन lotions को फिल किया जाता है। आपने ये lotions डेफिनेटली बनाए होंगे, आपने कैलेमाइन लोशन बनाया होगा आपके प्रैक्टिकल्स के टाइम पे, राइट, इन योर लैब, तो उसी तरीके से ये lotions प्रिपेयर किए जाते हैं, ठीक है। Now consideration for formulation, skin compatibility सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है जो देखी जाती है, क्योंकि फॉर्मुलेटर्स ये चाहते हैं कि सभी स्किन टाइप्स के लिए वो एक जैसा एक लोशन बना सके जो नॉर्मल, ड्राई, ऑयली, सेंसिटिव सभी स्किन्स के लिए नॉर्मली सूटेबल हो, ठीक है। देन पीएच बैलेंस मेंटेन करना ज़रूरी है। जो स्किन के पीएच है उस पर लोशन अप्लाई करने से स्किन की स्किन के ऊपर इरिटेशन नहीं होना चाहिए, किसी टाइप के रैशेज, इन्फेक्शन, इचिंग नहीं होना चाहिए, तो इसलिए पीएच बैलेंस मेंटेन करना बहुत ज़रूरी है। देन स्टेबिलिटी स्टडीज भी परफॉर्म करना ज़रूरी होती है लोशन की, क्योंकि भले ही एक एक्सटर्नल टॉपिकल प्रिपरेशन है लेकिन फिर भी शेल्फ लाइफ के दौरान इसका फेस सेपरेशन नहीं होना चाहिए। क्या दिक्कत क्या आती है कि ये एक इमल्शन से बना हुआ है, lotions जो होते हैं वो इमल्शन के बने हैं, मतलब ऑयल एंड वाटर इमल्शन है इसके अंदर, या वाटर एंड ऑयल इमल्शन है और साथ में एक इमल्सिफाइंग एजेंट है, तो ऐसा हो सकता है कि during the shelf life phase separation हो जाए, मतलब दोनों फेजेस ऑयल और वाटर आपस में अलग-अलग हो जाए, ठीक है। तो ये सारी प्रॉब्लम्स को प्रिवेंट करने के लिए, कोई पीएच चेंजेस ना आ जाए, कोई माइक्रोबियल ग्रोथ ना आ जाए, फिजिकल स्टेबिलिटी मेंटेन रहे, इन सभी चीज़ों के लिए स्टेबिलिटी स्टडीज परफॉर्म की जाती है। lotions के अंदर जो है प्रिजर्वेटिव्स भी ऐड किए जाते हैं। दिक्कत क्या आती है कि lotions जो हैं इनके अंदर एक फेज है वाटर फेज, और वाटर जहाँ पे आता है किसी भी फॉर्मुलेशन में अगर वाटर आ गया तो माइक्रोबियल ग्रोथ के या माइक्रोबियल कंटामिनेशन के चांसेस बहुत ज़्यादा हाई हो जाते हैं उन फॉर्मुलेशन में। इसीलिए प्रिजर्वेटिव्स ऐड करना ज़रूरी है ताकि किसी भी तरीके की bacterial growth, fungal growth, microbial growth को हम प्रिवेंट कर सकें, ठीक है। अब जानते हैं कुछ एडवांटेजेस के बारे में lotions के। तो lotions बहुत ही ईजी टू अप्लाई होते हैं एंड बहुत ही इजीली स्प्रेड, इनकी स्प्रेडेबिलिटी बहुत अच्छी होती है, ठीक है। इनके अंदर रैपिड एब्जॉर्प्शन होता है स्किन के अंदर और उसके थ्रू, स्किन के थ्रू हम बहुत सारे एक्टिव pharmaceutical इंग्रेडिएंट्स स्किन के लेयर्स के थ्रू पेनेट्रेट करके आसानी से सिस्टमिक सर्कुलेशन में पहुंचा सकते हैं, हमारी बॉडी में पहुंचा सकते हैं। इनका टेक्सचर नॉन ग्रीसी होता है, ठीक है, क्योंकि इनका जो विस्कोसिटी कोशेंट है वो काफ़ी कम रहता है, ये लो विस्कस फॉर्मुलेशन है इसलिए ग्रीसी नहीं होते हैं। Then suitable for various skin types, ऐसे भी नॉर्मल lotions आते हैं जो dry skin, oily skin, sensitive skin सभी कर के ऊपर काम आते हैं, ठीक है। Then they can be customized with additives, तो अलग-अलग एडिटिव्स डाल के, flavouring agents, colouring agents, olfactory agents डालकर हम lotions को मॉडिफाई कर सकते हैं, ठीक है। कुछ डिसएडवांटेजेस भी होते हैं lotions के, जैसे कि लो ऑक्लूसिवनेस। ऑक्लूसिवनेस का मतलब होता है कि जब हम किसी भी फॉर्मुलेशन को अप्लाई करते हैं हमारे स्किन के ऊपर, कोई टॉपिकल प्रिपरेशन को हम अप्लाई करते हैं, तो ऑक्लूसिवनेस का मतलब होता है कि वो पूरी की पूरी स्किन के जो पोर्स हैं उसको क्लोज कर देता है। तो lotions के साथ एक यही प्रॉब्लम आती है कि इनकी जो ऑक्लूसिवनेस है वो थोड़ी कम होती है, ठीक है, कंपेयर टू क्रीम्स, ठीक है। Now limited capability to deliver highly lipophilic drugs, ठीक है, ये भी एक बड़ा प्रॉब्लम है। Then frequent application में भी required for sustained therapeutic effect, मतलब lotions जो हैं इनको अप्लाई करने के बाद एक बार अप्लाई कर लिया दिन में तो उससे काम नहीं चलता है, फ्रीक्वेंटली बार बार इन्हें अप्लाई करना पड़ता है फॉर सस्टेन्ड therapeutic इफेक्ट। ऐसा नहीं होता कि आपने एक बार लगा लिया तो सस्टेन्ड इफेक्ट बहुत बाद तक चलता रहेगा। एक बार सारी स्किन के अंदर, लेयर के अंदर ड्रग पेनेट्रेट कर गई, उसके बाद आपको दोबारा से इसको अप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है, आफ्टर सम आवर्स। ओके, तो this is all about lotions, ठीक है। आई होप ये छोटा सा टॉपिक है लेकिन काफ़ी इंपॉर्टेंट है GPAT पॉइंट ऑफ व्यू से। और जैसा कि मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ, हमें कोई भी टॉपिक को लाइटली नहीं लेना है, हमें कोई भी टॉपिक को स्किप नहीं करना है, क्वेश्चन कहीं से भी आ सकता है। uh, जैसे ही हमारा ये जो dosage forms वाला चैप्टर है ये कंप्लीट होगा, उसके बाद हम एमसीक्यूज भी सॉल्व करेंगे यहीं यूट्यूब चैनल के ऊपर आपके साथ। कई सारे GPAT के ओल्ड क्वेश्चन पेपर्स वाले क्वेश्चन हम सॉल्व करेंगे आपके साथ यहाँ पर on the YouTube video itself.
ता-, ताकि आप ये सब्जेक्ट को यहाँ से पढ़ें, इस चैप्टर को आप यहाँ से कंप्लीट करें और फिर उसके बाद एमसीक्यूज भी सॉल्व करें इसी सा-, इसी टॉपिक से रिलेटेड, तो आपकी कंप्लीट प्रिपरेशन होती जाएगी GPAT की। ओके, तो तब तक के लिए stay tuned to The Pharma Daily. And, uh, इस टॉपिक से रिलेटेड आपको अगर कोई भी डाउट है इस वीडियो के अंदर तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। I will get back to you with the replies on it. Okay, thank you, bye.